आप जब भी फिल्म देखते हैं और उसमें एक्शन सीक्वेंस देखते हैं जिसमें कि गोली चलती है और सर पे लगती है, तो देखा हो कैसे खून का फव्वारा फूटता है। ये Headshot के जो शॉट्स होते हैं वो कैसे लिए जाते हैं बताऊंगा आज के फिल्मी फंडे में। Hello friends, welcome to Filmy Funday, JoinFilms Academy, the practical film school. मैं हूं आपका अपना वीरेंद्र राठौर और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google JoinFilms YouTube channel. Bollywood का Google JoinFilms YouTube channel पर हर तरह के टॉपिक पर आपको वीडियो मिलते हैं। एक से बढ़कर एक टॉपिक पर मैंने ढाई हजार से ज्यादा वीडियो इस पर रिलीज किए हुए हैं, तो इनको देखिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि बॉलीवुड में आने का आपका सपना हकीकत में पूरा हो सके। तो आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अलग है। इस तरह का कंटेंट आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा कि जब एक्शन सीक्वेंस में गोली चलती है तो जब वो Headshot लगता है, मतलब कि गोली लगती है सर में, तो आपने देखा होगा एकदम ऐसा लगता है जैसे रियली गोली लगी और उसी टाइम पे प्रॉम्प्टली वो खून का फव्वारा फूटता है। ये सब कैसा होता है, हमेशा क्यूरियोसिटी बनी रहती है लोगों के मन में। लेकिन अगर आप फिल्म इंडस्ट्री में आना चाहते हैं तो, तो आपको ज़रूर मालूम होना चाहिए, क्योंकि अगर एक्टर हैं तो उसके हिसाब से आपको रिएक्शन देने हैं, अगर आप डायरेक्टर हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कैसे शूट होता है, अगर आप कैमरामैन हैं तो भी आपको मालूम होना चाहिए। तो इस तरह के सीन किस तरह से शूट होते हैं डिटेल में समझते हैं। वैसे मैंने पहले बॉडी में कैसे गोली लगती है और उसको कैसे शूट किया जाता है वो मैंने बताया था, लेकिन बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके बोला कि सर ये भी बताइए कि सर पे कैसे लगती है। ठीक है, बताऊंगा। इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि जैसे कार में लगती है, बस में, ट्रक में, या यहाँ पर जब वो शॉट लगते हैं गोली के तो वो कैसे शूट किए जाते हैं, उसको भी डिटेल में मैं बताने वाला हूँ आपको आज के वीडियो में। आजकल आपने कई फिल्मों में देखा होगा कि रियल टाइम में गोली लगने के सीन दिखाए जाते हैं, यानी कि एक ही शॉट में गोली चलने और गोली के लगने का शॉट। तो ऐसे शॉट कैसे शूट होते हैं? ये scene air powered blood scoop की मदद से शूट होते हैं। आसान भाषा में समझाता हूं, दरअसल एक डिवाइस होती है जिसके अंदर की तरफ एक्टर को प्रोटेक्ट करने के लिए प्लेट या फॉर्म का कार्डबोर्ड लगा होता है। आगे की तरफ स्क्यूब होती है जिसमें नकली खून का पैकेट होता है। अब इस डिवाइस को एक्टर के कपड़ों के अंदर टेप से बांधकर छिपा दिया जाता है। जिस जगह गोली लगना है वहां छिपाया जाता है और कपड़े में हल्का सा होल किया जाता है जो कि विजिबल नहीं होता। यह डिवाइस एक रिमोट कंट्रोल से कनेक्ट होता है। जैसे ही गोली लगनी हो रिमोट से बटन दबाते हैं और उस डिवाइस में ब्लास्ट होता है और ब्लड स्क्यूब से खून बाहर की तरफ निकल जाता है, जो कि एकदम रियली गोली लगने जैसा फील देता है। यह प्रोसेस डेंजर नहीं होता है। हाँ, एक्टर को एक हल्का सा धक्का लगता है, झटका लगता है, जो कि उसके लिए एक तरह से क्यू का काम करता है। झटका लगते ही एक्टर गोली लगने का रिएक्शन देता है। यदि एक साथ बहुत सारी गोलियां लगने का सीन है तो उतनी ही ब्लड स्क्यूब एक्टर को लगाई जाती है और नंबर के हिसाब से उन्हें रिमोट से एक के बाद एक ब्लास्ट किया जाता है। तो बॉडी में गोली लगने के सीन को तो इस तरह से शूट करते हैं। अब बात करते हैं कि जो गोलियां होती हैं और दीवार में लगती हैं या बस या कार में लगती हैं वो कैसे चलाई जाती हैं।
इस तरह के सीन हर डायरेक्टर, एक्शन डायरेक्टर अलग अलग टेक्निक से शूट करते हैं। जैसे दीवार में गोली लगने की बात है तो इस तरह के शॉट जनरली वीएफएक्स की मदद से ही तैयार किए जाते हैं। आपने गोली चलने के बाद gun से धुआं निकलते हुए देखा होगा या जो चिंगारी निकलते हुए देखी होगी, वो भी वीएफएक्स की मदद से ही किया जाता है। और जब गोली दीवार या कार बस पर टकराती है तो जो गोली लगने का निशान बनता है वह निशान भी वीएफएक्स की मदद से ही बनाया जाता है। कई बार इस तरह के सीन स्पेशल इफेक्ट की यानी कि रियल इफेक्ट की मदद से भी शूट किए जाते हैं, जिन्हें वीएफएक्स और स्पेशल इफेक्ट में क्या अंतर होता है पता नहीं है। उसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो पहले बनाया था, वो वीडियो जरूर देखिएगा कि स्पेशल इफेक्ट क्या होता है और कैसे किया जाता है। अब बात करते हैं कि सर पर जो गोली लगती है वो सीन किस तरह से शूट किए जाते हैं, यानी कि Headshot किस तरह से शूट होते हैं। आपने कई सीनों में देखा होगा कि सर पर गोली लगने के सीन बहुत ही विश्वसनीय लगते हैं। ऐसा लगता है जैसे रियल में ही गोली चली है, जबकि ये सीन अलग-अलग तरीके से शूट किए जाते हैं। तो दो तीन तरीके हैं जिनकी मदद से जनरली इस तरह के सीन शूट किए जाते हैं। सबसे पहला तो है वीएफएक्स। सर पर गोली लगने के सीन वीएफएक्स की मदद से शूट किए जाते हैं और बाद में पोस्ट में गोली के लगने का निशान बना दिया जाता है। इस तरह के सीन वीएफएक्स की मदद से बहुत कम किए जाते हैं, क्योंकि एक तो वीएफएक्स से इस तरह के सीन शूट करना महंगा पड़ता है और महंगे के अलावा एक और दूसरी टेक्निक है प्रोस्थेटिक मेकअप। उसके रिजल्ट वीएफएक्स से अच्छे मिलते हैं और वो रियल भी लगता है, और इसके अलावा एक कम खर्चीला भी है, इसलिए सर पर गोली लगने वाले ज़्यादातर सीन प्रोस्थेटिक मेकअप की मदद से ही शूट किए जाते हैं। मैंने अपने पिछले कई वीडियो में प्रोस्थेटिक मेकअप के बारे में बताया है, लिंक शेयर करता हूं, आप वो वीडियो जरूर देखिएगा। तो प्रोस्थेटिक मेकअप की मदद से गोली लगने का जो निशान होता है उससे बनाया जाता है। जैसे मान लीजिए एक कैरेक्टर ने दूसरे कैरेक्टर पर गोली चलाई, तो जब हम कट टू गोली लगने का सीन देखेंगे तो वह सीन मेकअप के बाद बनाया जाता है, जैसा कि आप इस क्लिप में देख रहे हैं कि किस तरह से मेकअप किया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि रियल टाइम में सर पर गोली लगते हुए दिखाया जाता है, तो उस तरह के सीन को वीएफएक्स और मेकअप दोनों टेक्निक से शूट किया जाता है। तो अब आप डिटेल में समझ गए होंगे कि जो सर पर गोली लगती है वो किस तरह से शूट किया जाता है। इसको चाहें तो आप अपनी फिल्म मेकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। आप अगर कोई फिल्म बना रहे हैं तो इसको टेक्निक को यूज़ करके देखिए, आपको बड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि ये एक्सपीरियंस लेना बड़ा अच्छा होगा। आपको इस तरह के टेक्निकल वीडियो कैसे लगते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दीजिए ताकि मेरा उत्साह बना रहे। और हाँ, यदि आपने JoinFilms ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि अब बहुत सारी मास्टर क्लासेस वहां पर अवेलेबल हैं जो कि स्पेशली मैंने आपके लिए डिजाइन की हैं। तो JoinFilms ऐप को डाउनलोड जरूर कीजिए। अगले वीडियो में फिर से मिलूंगा, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।